नमस्कार, आप देख रहे हैं Pratapgarh Blogs, मैं रामकैलाश यादव। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं, आप जो भैंस देख रहे हैं, इस भैंस को 10 महीना 20 दिन हो गया, लेकिन अब तक बच्चा नहीं दिया। तो बच्चा कब देगी? अब ये कंफ्यूजन हो रहा है, ये गाभिन है या नहीं गाभिन है। इसे क्रॉस कराया आज 10 महीना 20 दिन हो गया है और ये किसान सवाल पार्ट 222 है। आपको कोई सवाल है आप अपना वीडियो भेज सकते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, अधिकतर देखने को मिलता है जो हमारी गाय होती हैं 9 महीने 9 दिन पर बच्चा कर देती हैं। भैंस जो होती हैं 10 महीना 10 दिन लेते हैं और 10 महीना 10 दिन में बच्चा कर देते हैं, या कुछ पहले भी बच्चा कर देते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि 10 महीना 10 दिन पूरा लेंगी, 10 महीने 5 दिन, दस महीने 6 दिन। और गाय का भी देखा जाता है 9 महीना 2 दिन, 9 महीना 5 दिन ऐसे हो जाता है। यानी एक जो एग्जिट माना जाता है कि कितने दिन बच्चा करते हैं, तो भैंस 10 महीना 10 दिन माना जाता है और गाय को 9 महीना 9 दिन पर माना जाता है। तो सारी चीज़ें आपको वीडियो में बताया जाएगा। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। देखिए, अगर हम बात कर लेते हैं इस भैंस की, देखिए ये भूरी कलर की जो भैंस आप देख पा रहे हैं, ये भैंस जो है 10 महीना 20 दिन पर पहले नंबर तो जो पेशाब का रास्ता होता है ना, उसमें सूजन आ जाती है, यानी वो पार्ट जो है बड़ा होने लगता है। क्यों बड़ा होने लगता है? बड़ा इसलिए होने लगता है क्योंकि बच्चा करना है, तो जिसके कारण उसके अंदर सूजन आएगी, यानी उसका ग्रोथ होगा, उसका विकास होगा, वो बड़ा होगा, जिससे कि बच्चा आसानी से निकल सके। ये ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। अब थन की बात करते हैं। अगर हमारी जो भैंस होती हैं, बच्चा करने का अगर समय आ जाता है तो उनका जो थन होता है ना, थन में ग्रोथ देखने को मिलता है, थन बड़ा होने लगता है और थन में दूध भी भर जाता है। अरे 10 महीना 20 दिन हो जाए मतलब बहुत ज़्यादा हो गया है, और 10 महीने के बाद या 9 महीने से 9 महीने के बाद इनके थन की जो है बनावट थोड़ा हो, 10 थन में देखिए कोई ग्रोथ नहीं है, जैसे थन पहले था वैसे थन अभी भी इसका दिखाई दे रहा है। तो ये जो है किसान बहुत कंफ्यूज हैं कि सर ये बच्चा क्यों नहीं कर रहा है। तो हमने उनको बताया कि सर जी आप इसको जो है एक बार चेकअप करा लीजिए कि गाभिन है या नहीं है। आपको क्या लगता है? आप लोग भी बहुत समय से पशुपालन किए हैं, आपका अनुभव क्या करता है, कहता है कि ये गाभिन है या खाली है? नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा। और अगर हम अपनी राय की बात की जाए कि ये गाभिन है या नहीं, जिस हिसाब से इसके सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं, जिस हिसाब से इसके हाव भाव और शरीर की बनावट देखने को मिल रही है, इससे यही प्रतीत होता है कि ये गाभिन नहीं है। क्योंकि समय ज़्यादा हो गया, समय ओवर हो गया, उसे बच्चा कर देना चाहिए, इसका मतलब यही है। क्योंकि थन में कोई ग्रोथ नहीं है और इसके जो पेशाब के रास्ते में जो ग्रोथ होता है, विकास होता है, वो भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, उसका पेशाब रास्ता छोटा दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब ये गाभिन ही नहीं है। अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना न भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।